Hello everyone, welcome और welcome back. तो Pakistan के जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान, उन्होंने कैटेगोरिकली India को बोला है कि हमारे स्टेटमेंट्स को मिसअंडरस्टूड मत करो, हम अपनी आर्मी के साथ खड़े हैं, हम अपनी आर्मी को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हैं। इसका मतलब जो हम क्रिटिसाइज करते हैं आर्मी को वो एक कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म है, ना कि आप उसको एक अलग तरीके से, एक गलत तरीके से लें। मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में बताया था कि राजनाथ सिंह जी ने शौर्य दिवस के दिन Pakistan को एक डायरेक्ट मैसेज भेज दिया है कि PoK हमारा है और हम उसको India में मिलाकर रहेंगे। ऐसे में Pakistan का ये जवाब आना काफी लाजमी है, क्योंकि otherwise it will give an edge to India. Discuss करते हैं इस मैटर को इन डिटेल, इमरान खान ने ऐसा क्यों बोला है और जो अभी तक क्रिटिसिज्म होता आ रहा था पाकिस्तानी आर्मी का, उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं और India को उससे कैसे बेनिफिट मिल सकता है, ये सब कुछ डिस्कस करेंगे। But before starting this video, please make sure you are subscribe to my channel, please like and share this video. आप सभी को पता है जब भी इमरान खान कोई स्पीच देते हैं अपनी रैली में, अभी जो इनका लॉन्ग मार्च चल रहा है उसमें ये हमेशा एक चीज बोलते हैं कि जो फिलहाल की गवर्नमेंट है और जो आर्मी है दोनों मिली हुई हैं, दोनों करप्ट हैं, ये चोर हैं और ये Pakistan को ग्रो नहीं होने दे रहे, Pakistan को डेवलप नहीं होने दे रहे, ये बेसिकली गुलाम हैं किसी और दूसरी कंट्री के और वो दूसरी कंट्री ऑफ कोर्स ये यूएस को बुलाते हैं। तो ऐसे में आर्मी का जो मोराल है वो डाउन होता है और इनके जो एंटी आर्मी रिमार्क्स हैं, इनकी खुद की जो पार्टी है उनके लोगों ने भी इमरान खान को बोला है कि आप कुछ ज़्यादा ही स्ट्रॉन्ग एंटी आर्मी रिमार्क्स दे रहे हो जो आपको नहीं देने चाहिए, क्योंकि इवेंचुअली ये जो आर्मी का मोराल है उसको डाउन करेगी, उनको अफेक्ट करेगी और एक कंट्री की सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए आर्मी की बेहद ज़्यादा ज़रूरत होती है। आर्मी ही मेन रोल निभाती है किसी भी कंट्री को सिक्योर करने में, सेव करने में फ्रॉम देयर एनिमी कंट्रीज। अब क्योंकि इमरान खान को हर तरफ से ये सुनने को मिल रहा था कि कुछ ज़्यादा ही एंटी आर्मी रिमार्क्स हो गए हैं इवन इनकी खुद की पार्टी मेंबर्स से, तो इन्होंने उस चीज़ को रिवर्स में ले लिया और बोला कि जो मेरे क्रिटिसिज्म है, जो मैं क्रिटिसाइज करता हूँ अपनी आर्मी को, वो एक कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म है, क्योंकि मैं अपनी आर्मी को स्ट्रोंग बनता हुआ देखना चाहता हूं और मेरा जो कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म है वो किसी को हार्म करना नहीं है, ना ही अपनी आर्मी का मोराल डाउन करना है। अभी मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में बताया था कि राजनाथ सिंह जी ने अपने स्पीच में बोला है, जो उन्होंने शौर्य दिवस के दिन दिया था, कि हम नॉर्थ की तरफ बढ़ते जा रहे हैं और हमारा जो अल्टीमेट गोल है वो है PoK को India में मिलाना। अब ऐसा स्टेटमेंट अगर India से जाएगा तो ऑब्वियसली Pakistan में हलचल होगी और वो अपनी तरफ से कोई ना कोई स्टेटमेंट जारी करेंगे और उसी का नतीजा है इमरान खान का ये जो कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म वाला जो उन्होंने स्टेटमेंट दिया है वो। इसीलिए इमरान खान ने स्पेसिफिकली India को मेंशन करते हुए बोला है कि India हमें मिसअंडरस्टूड ना करे, हम अपनी आर्मी के साथ खड़े हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं Pakistan में सबको पता है कि अगर Pakistan की आर्मी का मोराल डाउन होता है, जैसा कि सिचुएशन है फिलहाल Pakistan में, इकोनॉमिकली भी इतना ज़्यादा वीक हो चुका है, ऐसे में Pakistan की आर्मी का भी मोरल डाउन हो जाना और बेसिकली हिट करेगा Pakistan को बहुत बुरे तरीके से। India को एक एज मिल जाएगी, क्योंकि देखो हमारा अल्टीमेटम यही है कि हमें PoK चाहिए, वो हमारा इंटीग्रल पार्ट है, तो उसको Pakistan की साइड में होना सेंस नहीं क्रिएट करता। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टाइमिंग हो सकती है India के लिए, जब India कदम बढ़ा सकता है PoK को अपने में मिलाने में। ऐसे में Pakistan का ये स्टेटमेंट जारी करना जायज़ है कि अगर उनकी आर्मी जो है वो स्ट्रोंग नहीं होगी तो उससे India को डबल बेनिफिट मिल जाएगा। बाकी आप लोगों का क्या व्यू पॉइंट है इस मैटर पर प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। And this was the news for you guys. I hope you loved it. If you did please give it thumbs up and subscribe to my channel, and I will see you in the next video. Till then stay happy, healthy and bye.